बड़ी खुशी की बात है कि आज शिक्षक दिवस पर दिवस हम लोग शिक्षा प्रणाली पर बात करने जा रहे हैं। ये बड़े दुर्भाग्य की बात है कि भारत की आज़ादी की पचहत्तर साल बाद भी अभी तक एक ढंग का Education सिस्टम नहीं दे सके भारत को। ये समस्या ही रहती है कि ये सही है कि वो सही है। जो भी बोलता है वो लगता है कि एक तरह का माइंड सेटअप उसका हिसाब से बोलता है, या तो उसके विरोध में बोल देगा या इसके पक्ष में बोल देगा, या तो बोल देगा वेस्टर्न सिस्टम एकदम बढ़िया है, उससे बाकी सब फालतू था, ये सब ठीक है। एक कह देगा नहीं साहब वेस्टर्न सिस्टम एकदम बकवास है, अपने भारतीय शिक्षा सब कुछ थी। लेकिन विस्तार में एक रैशनल तरीके से बात को बताने वाले लोग कम है, क्योंकि उसे वही बता सकता है जिसे दोनों तरह का सिस्टम स्टडी किया हो सलीके से। मुझे खुशी की बात है कि पवन कुमार जी गुप्ता जो बिल्कुल जो अपने आज का सिस्टम भारत में उस सिस्टम में पढ़े हैं, आईआईटी के स्टूडेंट रह चुके हैं, और उन्होंने भारतीय प्रणाली शिक्षा की जो तो पहले थी अठारहवीं शताब्दी की, उन्नीसवीं शताब्दी की, उसका भी गहरा अध्ययन किया है। तो एक तरफ दोनों एकेडमिक उनका अध्ययन है और दूसरा पिछले तीस वर्षों से वे शिक्षा के क्षेत्र में बहुत महत्वपूर्ण कार्य बड़ी गंभीरता से कर रहे हैं। बताएंगे आप लोग कुछ बारे में, मैसूर के आसपास एक जड़ से जुड़ के काम कर रहे हैं। इनके बारे में कुछ तो इसमें लिखा आपके, इसमें मैं बता दूं कि धर्मपाल जी एक बड़े चिंतक हुए हैं, उनके सात किताब बड़े महत्वपूर्ण है। पवन कुमार जी को जानने वाले, गुप्ता जी पवन जी को जानने के पहले धर्मपाल जी को जानना जरूरी है। सात किताबें उनकी कि Indian science and technology in eighteen century, अठारहवीं शताब्दी में। एक उनकी किताब है civil disobedience in Indian polity, एक है the Beautiful Tree, इसके अंदर indigenous Indian Education in eighteen century, अठारहवीं शताब्दी में भारतीय शिक्षा प्रणाली क्या थी। एक उनके Panchayat Raj in India polity, एक इनकी एक एसेज ऑन ट्रेडिशन और and freedom, recovery and freedom, एक इसमें है spoliation and defaming of India the early nineteen century British crusade, Britain ने जो बदनाम किया भारत को उन्नीस शताब्दी के आरंभ में, उसके बारे में। एक उनके रीडिस्कवरिंग इंडिया, ये सात किताब धर्मपाल जी मुख्य रूप से है, बाकी बहुत से लेख हैं।
नॉइज में कैमरा।
इनसे शिक्षा के बारे में पूरी जानकारी, इनका बैकग्राउंड इतना प्रभावित किया पवन जी को, उन्होंने अपना शिक्षा समर्पित कर दिया। बाद में किताब भी लिखी धर्मपाल जी पे, रिमेम्बरिंग धर्मपाल करके, और अंडरस्टैंडिंग हिस्ट्री, ये किताब लिखी उन्होंने Education लेकर के, और मतलब एक गाइड बुक फॉर टीचर्स, ये है ये अपनी जो अंडरस्टैंडिंग हिस्ट्री जो है। फिर negotiating space a matter of quality, इस तरह करे बुकलेट निकाली। जनसत्ता, हिंदुस्तान, अमर उजाला, बहुत से अखबारों में इनके संस्मरण आते हैं, लेख आते हैं। अमेरिका गए थे, वहाँ क्या फील किया, मैंने पढ़ा था, अखबार में आया था, शायद जनसत्ता में, प्रभात खबर में आया था, तो इन्होंने अनुभव लिखे थे वहाँ के, न्यूयॉर्क अमेरिका के वहाँ गए थे, क्या फील किया। एक इनकी रेवार पत्रिका आती है जिसमें शिक्षा के बारे में और विषयों के बारे में समसामयिक विषय लिखते हैं। इस तरह वहाँ गांव जाकर के उस माहौल में रह करके जो आदमी इतनी बड़ी और एक व्यापारिक घराने के व्यक्ति जो कि आईआईटी पास करते हैं, दस ग्यारह साल तक इंडस्ट्री में देते हैं, अपने इंडस्ट्री बढ़ाई काम किया इंडस्ट्री में दस ग्यारह साल तक, और उसके बाद अचानक एक टर्निंग आती है, एक बिल्कुल फिल्मी तरीके से जैसे सिनेमा में होता है वैसा एक टर्निंग आती है और शिक्षा में अपना समर्पित कर देते हैं। मुझे दो बातें इनकी याद आती है जब स्पीच देते हैं ये। एक तो कि हमने क्यों पे ज़्यादा जोर दिया बजाय क्या, हम क्या को भूल गए, क्यों पे आके अटक गए। एक दूसरा जिसको विकास कहते हैं, डेवलपमेंट कहते हैं, उसको भी गलत से परिभाषित किया। उन्होंने कहा नाइनटीन फोर्टी नाइन में अमेरिका के प्रेसिडेंट ने वो डेवलपमेंट शब्द का पहले इस्तेमाल किया था और गलत तरीके से हम आज तक उपयोग करते आए हैं। ये दो बातें मुझे आज भी इनकी याद है। आज इनसे हम सुनेंगे कि शिक्षा क्या होनी चाहिए, शिक्षा प्रणाली क्या है, समस्या क्या है, भारतीय आज के माहौल में विश्व के साथ कैसे खड़े रह सकते हैं बोर्ड शिक्षा लेकर के, और भारतीय शिक्षा के भी पहलू देखते हुए हम एक आइडियल Education क्या हो सकती है, ये हम इनसे सुनना चाहेंगे। और इससे पहले कि वो वे कुछ कहे, मैं राजीव महर्षि जो कि इनके बचपन के दोस्त हैं, इनके ग्रुप में, मैं चाहूँगा एक दो मिनट वो कुछ बताएं इनके बारे में, और वो <laughs> मेरे ख्याल से पर्सनल एक इनकी व्यक्तिगत बातें, उनके दोस्ताना बातों से और भी इनका करेक्टर पता, इनका व्यक्तित्व पता चलेगा। राजीव महर्षि।
स्वागत है राजीव जी।
राजीव अनम्यूट कीजिए अपने आप को।
राजीव जी अनम्यूट करिए अपने आप को।
नहीं, अनम्यूट कीजिए राजीव, अनम्यूट। आपकी आवाज नहीं आ रही है राजीव जी?
आप अनम्यूट।
आवाज आ रही है?
अब आ रही है।
अब आ रही, अब आ रही है, लेकिन सिग्नल तो वैसा ही आ रहा है।
नहीं नहीं, दो जगह आ गया राजीव।
नहीं, ठीक है, ठीक है।
वो फोन से कनेक्ट किया है।
अच्छा, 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 तो
हाँ।
आजकल वन फॉर वन जमाना चल रहा है भैया।
आपको दो, आपको दो एंगल से कवर करेंगे अभी ये।
आजकल वन फॉर वन चल रहा है। ये आ गए।
ठीक, ठीक, ठीक है।
अच्छा, अ, पवन के लिए मैं क्या कहूँ, बचपन हम लोगों ने, बचपन में हम लोगों की जानकारी दोस्ती हुई, हमारे कॉमन फ्रेंड्स जैसे पवन ने बताया, तो हम लोगों का मिलना जुलना बहुत होता था, अभी भी होता है जब कलकत्ता आते हैं या हम वहाँ जाते हैं मसूरी कभी। तो पवन की दो तीन चीज़ें हैं जो मैं कहना चाहता हूँ। एक तो क्या है ना कि जब स्कूल और कॉलेज के बीच का एक वक्त होता था, पहले छः महीने का गैप मिल, मिलता था, सीनियर कैम्ब्रिज करके आपको कॉलेज जाना हो तो छः महीने का गैप मिलता था। उस छः महीने में पवन के साथ मेरी बहुत बातें होती थी, बहुत कुछ सीखा, और आज भी मैं जब भी मिलता हूँ पवन से कुछ ना कुछ मैं सीखता ही हूँ। तो मतलब हमने ये देखा कि हर इंसान अध्यापक है, हर इंसान शिक्षक है और हर इंसान छात्र है। इस जिंदगी भर चलता रहेगा, सीखते रहेंगे हम लोग एक दूसरे से। लेकिन
अनम्यूट हो गए आप, आवाज नहीं आ रही है।
पवन जी के बारे में बोलने में आप रुक जा रहे हैं।
मैं इसके लिए बात करता रहता हूँ इससे।
हाँ, ठीक।
अच्छा,
बाकी देखिए, he is one of those few few people जो उस इलाके में या उस एक्टिविटी में है जो उसके एकदम हृदय के कर, एकदम करीब। 99% हम लोग जो भी काम करते हैं जिंदगी में, हम लोग मजबूरी में करते हैं या जो भी सोच के करिए, हम लोग वो काम नहीं कर पाते जो हम लोग के एकदम हृदय के करीब होता है। लेकिन Pawan ji, I think he is one of those lucky people who has now come into a sphere of life and activity जो उनके एकदम करीब है। So I feel very good for him. और बाकी तो आशा यही है कि हम लोग की दोस्ती बरकरार रहे और हम ज्ञान बांटते रहे एक, एक दूसरे के लिए और आस, आसपास के लोगों के लिए। इतना ही कहना चाहूँगा। धन्यवाद।
धन्यवाद।
पवन।
धन्यवाद राजीव।
अब आदरणीय पवन जी से निवेदन है कि अपना वक्तव्य रखें।
धन्यवाद सबको, नमस्कार। आ, शिक्षा के बारे में मेरे करीब बत्तीस तैंतीस साल का अनुभव है और मैंने जो कुछ मैं आपके सामने आज रखने का प्रयास करूंगा वो उसी बत्तीस तैंतीस साल की आ, के अनुभवों के आधार पे रखूंगा। उसके साथ उसके पहले की मेरी जी, जी, जीवन कलकत्ते में और आईआईटी में, उसको भी कहीं ना कहीं जोड़ने का प्रयास करूंगा। मुझे इस बात की खुशी है कि मैं आ, कलकत्ते के लोगों के बीच में मुख्यतः बात कर रहा हूं, क्योंकि मेरी आधा जीवन तो वहीं बीता है और मैं वहां के माहौल को मुझे लगता है मैं समझता हूं जिस प्रकार मैं बिहार के माहौल को समझता हूं, क्योंकि वहां से भी मेरा बहुत गहरा संबंध रहा है। यहाँ पे तीस बत्तीस साल रहते हुए मुझे हो गए, आ, यहाँ से भी मैंने बहुत कुछ सीखा, लेकिन वो सीखना एक अलग प्रकार का था। मैं जब यहाँ आया तो मैं ये काम करने नहीं आया था जो मैं आज कर रहा हूं तीस तीस एक साल से। मैं तो आया था यहाँ पे एकांत में रहने और विपश्यना साधना में मेरी उस टाइम बहुत गहरी रुचि और आ, एक तरह का कमिटमेंट था, तो उसी को परस्यू करने के लिए मैं यहाँ एकांत में रहना रह करके उसको करना चाहता था। पर यहाँ रहते रहते गांव जाने का एक मन बनता था कि गांव में जाऊं और देखूं कि वहां के लोग कैसे रहते हैं, क्या खाते हैं, उनके मकान किस प्रकार के हैं, उनका आर्किटेक्चर कैसा है। एक रोमांस था, पहाड़ के गांवों के साथ एक रोमांस था, तो हम जाते रहते थे और <clears throat> पांच सात बार गए होंगे तो वहां के लोगों ने मुझे पहचानना शुरू कर दिया और उनको ये भी लग गया कि ये कुछ जॉब तो नहीं करता है, कोई नौकरी तो नहीं करता है या कोई बिजनेस तो नहीं करता है। तो उन्होंने कहा कि आप, लगता है आपके पास बहुत टाइम है थोड़ा, तो हमारे बच्चों को, हमारे स्कूल नहीं है, आप अगर पढ़ा दें तो बहुत अच्छा रहे। तो मैंने एक अनौपचारिक रूप से मैंने और मेरी पत्नी ने वहां जाना शुरू किया और हम लोगों को उस समय ये लगता था कि पढ़ाना गांव के बच्चों को ए बी सी एक दो तीन क, ख, ग, इसमें कौन सी बड़ी दिक्कत है, वो तो हम पढ़ा ही देंगे। अपने लोग अपने को, अब हमारी जो सेल्फ इमेज होती है, जो बन जाती है, कलकत्ते में रहते हुए बड़े शहर में, उसके बाद दिल्ली आईआईटी, बिजनेस फैमिली, अंग्रेजी बोलना थोड़ा बहुत आता ही था, पैंट शर्ट पहनते ही थे, तो ये सबसे एक सेल्फ इमेज बन, बनी हुई थी जिसके बारे में मैं सचेत नहीं था उस समय। वो सेल्फ इमेज ये थी कि मैं पढ़ा लिखा हूं, मुझे आता है, और ये जो गांव के लोग हैं ये पिछड़े हैं और ये इनको पढ़ा लिखा के इनको सभ्य बनाना है या लायक बनाना है। ऐसी एक धारणा जाने अनजाने अपने अंदर बैठी हुई थी, मुझे लगता है ज्यादातर लोगों के रहती है। जब वहां पे शुरू किया काम तो करीब छह महीने के अंदर ही अंदर कुछ महिलाओं से जब हम लोगों की बात होने लगी, शुरू में तो गांव के नौजवान लोग तीस पैंतीस चालीस साल के जो लड़के नौजवान होते हैं, वो उन्होंने ही हमको रिक्वेस्ट किया था कि आप स्कूल शुरू कीजिए। जब स्कूल चलने लगा तो गांव की महिलाओं से थोड़ी सी इंटरेक्शन होने लगा और मेरी पत्नी थी साथ में, तो उस, उसमें जरा ज्यादा आसानी थी। तो महिलाओं ने ये कहना शुरू किया धीरे धीरे कि ये जो आप लोग शिक्षा के नाम पे परोसते हैं ये तो हमको बर्बाद कर रहा है और ये ना हमको घर का रखता है ना हमको घाट का रखता है। बिल्कुल बात समझ में आने वाली नहीं थी, क्योंकि हम तो उन्हीं के कहने पे हमने ये काम शुरू किया और हम तो ये मानते थे कि ये बेचारे असभ्य हैं, पिछड़े हैं और हम समझदार हैं, हम इनको लायक बना रहे हैं। और ये महिलाएं कह रही हैं कि आप बर्बाद कर रहे हैं हमारे बच्चों को और ये शिक्षा व्यवस्था बर्बाद कर रही है और ये ना घर के रहते हैं ना घाट के रहते। तो ये बात बिल्कुल बैठती ही नहीं थी। लेकिन मैं इसको आज के दिन ये कहने में मेरे को कोई हिचक नहीं है कि शायद ईश्वर की कोई कृपा होगी मेरे ऊपर कि मुझे ये बात समझ में आने लगी। उसमें बहुत समय और उसके लिए रास्ते भी खुले। बात यूं समझ में आने लगी, शुरू में बहुत टाइम, टाइम समय लगा कुछ, लेकिन समझ में आने लगी। और उसमें मैं, क्योंकि बात बहुत लंबी नहीं करना है, पचास एक मिनट में खत्म करना है, इसलिए मैं थोड़ा स्किप करूंगा, बहुत विस्तार में नहीं जाऊंगा, वो कभी और जिनकी रुचि होगी उनके साथ बात कर सकते हैं। मेरे को उसी समय जिस एक पुस्तक का जिक्र प्रमोद जी ने अभी किया था थोड़ी देर पहले, मैं उनको अपने गुरु जैसा मानता हूं, धर्मपाल।
तो धर्मपाल जी की एक किताब the Beautiful Tree मेरे हाथ में लगी। <coughs> ये भी एक इत्तेफाकी था। और मैंने उस किताब को जब पढ़ा तो मेरी मतलब मैं करीब करीब ऐसा हुआ कि मैं बहुत परेशान हो गया उस किताब को पढ़ के। ये अतिशयोक्ति नहीं होगी अगर मैं कहूँ कि मतलब बहुत डिस्टर्ब्ड हो गया, क्योंकि मेरी बहुत सारी मान्यताएँ टूटी। मेरी मान्यताएँ वही थी जो हम प्रायः पढ़े लिखे लोगों की मान्यता है इस देश में कि भाई हम तो शिक्षा नाम की कोई चीज यहाँ पे भारत में थी नहीं, अगर थी तो कुछ गुरुकुल होंगे वहां जहां पे ब्राह्मण बच्चे जाते होंगे और वो वेद पुराण की पढ़ाई पढ़ते होंगे, और बाकी जो बहु-, बहुजन समाज है उसमें कोई पढ़ाई लिखाई नाम की कोई चीज नहीं थी। और ये पढ़ाई लिखाई नाम की चीज या शिक्षा नाम की चीज अंग्रेज यहाँ भारत में लेके आए। ये एक मोटी मोटी मान्यता पता नहीं कैसे बनी, पर ये बनी हुई थी। तो जब ये Beautiful Tree मैंने धर्मपाल जी की पढ़ी, Beautiful Tree के बारे में एक मिनट बता दूँ कि Beautiful Tree धर्मपाल जी के को गांधी जी से प्रेरणा मिली। कैसे मिली कि धर्मपाल जी गांधी जी के एक तरह से बहुत उनको मानते थे, मानते थे यानी उनको लगता था ये आदमी भारत को समझता है। तो उन्होंने गांधी जी का खूब अध्ययन किया था। उस अध्ययन के दौरान उनको गांधी जी का एक वक्तव्य मिला 1931 का, जो उन्होंने सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जो हमारी देश की हुई थी लंदन में, जिसमें गांधी जी गए थे और 10-12 लोग और गए थे, तो उस समय उन्होंने लंदन में चैथम हाउस में एक वक्तव्य दिया गांधी जी ने कि we were far more educated 100 years ago than we are now. माने 1931 में ये कह रहे हैं कि India was far more educated 100 years ago than it is now. And then वो एक उपमा देते हैं हमारी शिक्षा व्यवस्था की उस समय की, उसको नाम देते हैं it was a Beautiful Tree. एक बहुत सुंदर और वृहद पेड़ था और उस पेड़ की जड़ों को अंग्रेजों ने खोदा और फिर उसको सूखने के लिए, मरने के लिए छोड़ दिया। तो धीरे धीरे वो शिक्षा व्यवस्था मर गई। ऐसा गांधी जी ने 1931 में कहा। जब ये कहा तो गांधी जी का एक एडमायरर था अंग्रेज, उसने गांधी जी को एक पत्र लिखा कि how could you make such such an irresponsible statement, you are a very responsible man, आप कैसे ऐसी बात कर सकते हैं, क्योंकि ये तो शिक्षा तो अंग्रेजी लेके आए और आप बोल रहे हैं कि 100 साल पहले हम ज्यादा शिक्षित थे। तो गांधी जी ने उसको एक पोस्ट कार्ड लिखा था, look into your own records to verify what I have said.
उस अंग्रेज को उन्होंने लिखा कि तुम अपने ही रिकॉर्ड देखो, अंग्रेजों के रिकॉर्ड देखो और तुमको मेरी बात समझ में आ जाएगी, उसका वैलिडेशन मिल जाएगा। तो जब धर्मपाल जी ने इस बात को पढ़ा तो उनको लगा कि कोई ना कोई चक्कर है। तो वो अगेन हम कट शॉर्ट कर रहे हैं, ए, ए, ऐसा कुछ था कि उस समय धर्मपाल जी इंग्लैंड में ही रहते थे, क्योंकि उन्नीस सौ बासठ की चीन की हार के बाद धर्मपाल ने एक चिट्ठी लिख दी थी सारे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को, जिसमें उन्होंने लिख दिया कि नेहरू ट्रेटर हैं, देशद्रोही हैं। इस बात पे उनको जेल में डाल दिया था धर्मपाल जी को सरकार ने। उसके बाद जयप्रकाश जी के इंटरवेंशन से धर्मपाल जी को छोड़ तो दिया गया, लेकिन उनको कहा गया कि आप माफी मांगोगे तो छोड़ेंगे। तो धर्मपाल जी ने कहा हम माफी नहीं मांगेंगे। तो उन्होंने कहा फिर आप देश छोड़ दीजिए, क्योंकि और कोई रास्ता नहीं है, आपको एक बार हमने अरेस्ट किया है तो हमको कोई बेसिस होनी चाहिए छोड़ने की। तो उन्होंने देश छोड़ दिया और उनकी पत्नी अंग्रेज थी, वो स्कूल टीचर थी, तो वही लंदन आके रहने लगे। पैसे वैसे बहुत कम थे, तो उन्होंने पोस्टमैन का काम किया लंदन, पोस्टमैन का। और दो बजे छुट्टी हो जाती थी पोस्टमैन की, तो दो बजे के बाद जाके वो ब्रिटिश लाइब्रेरी में, इंडिया ऑफिस लाइब्रेरी का एक इंडिया ऑफिस सेक्शन है एक ब्रिटिश लाइब्रेरी में, मैं गया हूं वहां पे, वहां जाके वो बैठते थे और उनको ये चीजें बहुत कुछ वहां से मिला। तो ये जो Beautiful Tree है, ये उस ब्रिटिश दस्तावेज हैं जो अंग्रेजों ने भारत आने के तुरंत बाद करीब सत्तर अस्सी साल, यानी सत्रह सौ सत्तावन में अगर उनको मानते हैं कि भारत आए वो एक सेकेंड में राज करने के लिए, तो सत्रह सौ सत्तावन से लेकर के उस समय तो काम नहीं शुरू हुआ, लेकिन सत्रह सौ सत्तर अस्सी के आसपास उन्होंने भारत को समझने का काम शुरू किया। यानी ये देश क्या है समझने का, मैं थोड़ा इस पे विस्तार दे दूं आपको कि अंग्रेजों को ये बहुत पहले से लगता रहा है। अंग्रेजों को जब मैं कहता हूं तो यूरोपियंस को कहता हूं, अंग्रेज सिर्फ नहीं। ये सोलहवीं शताब्दी से या सत्रहवीं शताब्दी से, मतलब वास्को डे गामा यहाँ चौदह सौ अट्ठानवे में आया है, उसके बाद से लगातार अंग्रेज और यूरोपियन ट्रैवलर्स हिंदुस्तान आते रहे। उनको एक बहुत बड़ा आकर्षण है भारत के प्रति कि ये देश बहुत समृद्ध देश है। आप लोगों को शायद मालूम हो कि according to western economic historians 1757 में, 1750 में वो लोगों का ये मानना है कि भारत दुनिया का एक तिहाई प्रोडक्शन करता है। यानी अगर दुनिया में सौ टके का माल बनता है तो भारत अकेले में करीब तीस तैंतीस रुपए का माल बनता है। और ये नॉन एग्रीकल्चर प्रोड्यूस है, ये खेती का फ़सल नहीं है। ये लोहा है, तांबा है, स्टील है, मसाले हैं और बर्तन भांडे हैं, बहुत तरह की चीज़ें हैं। तैतीस टके का पूरी दुनिया में सौ और हिंदुस्तान में तैतीस और चीन में चालीस। तो चीन और भारत मिलके करीब तिहत्तर प्रतिशत का प्रोडक्शन पूरी दुनिया का करते हैं उस समय तक, 1750 तक। तो ये यूरोपियंस को हमेशा से एक अट्रैक्शन रहा है भारत के प्रति कि ये देश क्या है, इसको समझना चाहिए, इतनी समृद्ध कैसे है ये इतना समृद्ध। और वो जब यहाँ आते हैं तो उनको भारत समझ में आता नहीं, क्योंकि देखिए क्यों नहीं समझ में आता, क्योंकि यूरोप में दो तीन बातें ही मैं इंगित करूँगा। यूरोप में जो अमीर, ये लिखा हुआ है इसलिए मैं मैं पढ़ के ही बोल रहा हूँ कि ये यूरोपियन ट्रैवलर्स का लिखा हुआ है कि भाई हमारे यहाँ जो अमीर लोग हैं वो तो जनता से दूर रहते हैं, उनके और कॉमन मैन के बीच में बहुत बड़ा फासला होता है, एक बात। दूसरा बात, जो हमारे जो अमीर लोग हैं वो जरूरत से ज्यादा कपड़े पहनते हैं, जरूरत से ज्यादा, जैसे टेल कोट पहले पहनते थे, बड़े बड़े जूते पहनते थे, मतलब जो जरूरत है वो तो एक तरफ है, पर जरूरत से ज्यादा पहनने का वहाँ रिवाज है अगर आप अमीर हैं तो। और उनको आ, पूरा रहन सहन, वेशभूषा, उनका बर्ताव, वो बिल्कुल यहाँ के बड़े लोगों का और वहाँ के बड़े लोगों में बहुत बड़ा उनको फासला दिखाई देता है। उनको दिखाई देता है कि यहाँ के जो राजा महाराजा भी हैं वो भी नंगे बदन रहता है, पाँव में चप्पल नहीं पहनता है। तो उनको ये समझ में नहीं आता कि भाई ये ये अमीरी है कि गरीबी है, ऊपर कपड़ा ही नहीं पहना हुआ है। तो उनको, और यहाँ के जो बड़े बड़े पंडित हैं वो चटाई लेके सो जाते हैं और उनके बगल में कोई कॉमन आदमी भी सोया हुआ है। तो यहाँ पे, यहाँ का पूरा तौर तरीका उनको समझ में नहीं आता, और ये तो दिखता है कि ये बहुत समृद्ध देश है, तो वो उसकी कुंजी ढूंढ रहे हैं कि ये इसकी ताकत कहाँ है, और उनको ताकत समझ में नहीं आती है। यहाँ पे ऐसे ऐसे गाँव उनको मिलते हैं, आपके बंगाल में बिष्णुपुर का गाँव का जिक्र है कि यहाँ पे कोई चोरी नहीं होती है, और अगर कोई किसी का सामान खो जाता है तो एक बीच में एक बरगद का या पीपल का पेड़ है, वहाँ पे दूसरे दिन आपको वो सामान मिल जाएगा अगर आपका खो गया है। तो। और ये सिर्फ बिष्णुपुर का नहीं है, ऐसे बहुत सारे दृष्टांत मिलते हैं दक्षिण के, पश्चिम के, सब जगह के, कि यहाँ इस तरह के लोग हैं। तो उनको ये बात समझ में ही नहीं आती है। तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि, और आज तक ये बात मैं मानता हूँ कि विदेशियों को हिंदुस्तान समझ में नहीं आता है, इसलिए वो हिंदुस्तान के साथ जो उनका एक बैर भाव है, आज भी वो तोड़ने में लगे हुए हैं, उसके पीछे ये है कि उनको डर रहता है कि ये हिंदुस्तान कभी अपनी जड़ों से जुड़ करके बढ़ने लगा आगे तो हमारे लिए खतरे की घंटी है, इसलिए इस देश को तोड़ना, ये मेरी थ्योरी है।
लेकिन खैर कमिंग बैक टू वो जो मैं बात कर रहा था, गांधी जी ने जो कहा, तो इन्होंने, धर्मपाल जी ने ब्रिटिश आर्काइव से वो रिकॉर्ड इनको मिले जिसमें ये मिलता है कि चार उधर बड़ी रिकॉर्ड्स का जिक्र है, चार बड़ी रिपोर्ट्स का जिक्र है Beautiful Tree में साहब। एक है बंगाल बिहार का इलाका। When we से बंगाल बिहार, ये समझ में आना चाहिए कि उस समय का बंगाल बिहार में आज का उड़ीसा का बहुत बड़ा हिस्सा शामिल है, आज का पूरा असम और पूर्वोत्तर क्षेत्र, पूरा त्रिपुरा, मणिपुर सब शामिल है, और बिहार और बंगाल तो है ही, और बांग्लादेश भी है। तो ये बहुत बड़ा इलाका है, इसमें एक लाख गांव का जिक्र है, एक लाख। आज के भारत में करीब पांच लाख साठ सत्तर हजार गांव हैं आज के अपने भारत में। हमारा वृहद भारत जो था, जिसमें पाकिस्तान बांग्लादेश शामिल है, उसमें करीब सात लाख गांव थे। तो सात लाख गांव में से एक लाख गांव बंगाल बिहार के रीजन में आते हैं। तो वहां पे विलियम एडम्स की रिपोर्ट है कि there is not a single village where there is not at least one school. एक भी गांव ऐसा नहीं है लाख गांव में से जहां कम से कम एक स्कूल ना हो। इसी तरह की रिपोर्ट दक्षिण की है। थॉमस मनरो नाम का एक आदमी है, थॉमस मनरो की रिपोर्ट है जिसमें वो कहता है कि यहाँ के पचास हजार गांवों में से एक भी गांव में ऐसा नहीं है जहां स्कूल नहीं है। और थॉमस मनरो की रिपोर्ट बहुत विस्तृत रिपोर्ट है। उस रिपोर्ट में स्कूल में किस तरह के बच्चे आ रहे हैं, माने किस जाति के, किस वर्ण के बच्चे आ रहे हैं, इसकी भी परसेंटेज दी हुई है। यानी कितने परसेंट ब्राह्मण बच्चे हैं, कितने परसेंट क्षत्रिय बच्चे हैं, कितने परसेंट वैश्य बच्चे हैं, कितने परसेंट शूद्र, जिसको आज के दिन हम लोग मोटे तौर पे ओबीसी कहते हैं, कितने बच्चे शूद्र हैं और कितने बच्चे अति शूद्र हैं, जिनको आप शेड्यूल कास्ट कहते हैं। ये इन सबकी परसेंटेज वाइज उधर फिगर है। आप उस परसेंटेज को आज के डेमोग्राफिक फिगर से मिलाएंगे, वो मैच करता है। यानी उस स्कूल में करीब पिछहत्तर से अस्सी परसेंट बच्चे शूद्र और अतिशूद्र जातियों के हैं। ये भारत की स्थिति है अठारह सौ के आसपास। इसी तरह की रिपोर्ट बंबई और कराची के इलाके की है, और इसी तरह की रिपोर्ट पंजाब, हमारा वाला पंजाब जिसमें हिमाचल शामिल है, जिसमें आज का हरियाणा शामिल है, जिसमें बहुत बड़ा जम्मू का क्षेत्र शामिल है और जिसमें पाकिस्तान का पंजाब शामिल है, वहां की भी रिपोर्ट है। तो वो अगर आप देखते तो इतना विस्तार है यहाँ पे Education का। और एक और बात जो गौर करने की है कि आज के दिन जब हम कहते हैं स्कूल, तो वो स्कूल किसके हैं?
हिंदू, आज भारत में सबसे ज्यादा स्कूलों की संख्या है राजकीय स्कूल है, सरकारी स्कूल है, राइट। और जो नॉन नॉन सरकारी स्कूल भी हैं, जो बड़े अमीरों के स्कूल हैं, वो सब हैं, वो उनको भी सरकारी व्यवस्था में ही चलाना होता है अपना स्कूल। यानी एग्जामिनेशन सिस्टम, करिकुलम, सिलेबस सब उसी सिस्टम में चलाना होता है। 1800 का जो ये रिकॉर्ड है उसमें कोई राजकीय व्यवस्था नहीं है। ये सारे के सारे स्कूल सामाजिक व्यवस्था के अंतर्गत चलते। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है जिस पे हमको गौर करना चाहिए। माने स्थानीय समाज उन स्कूलों का संचालन कर रहा है, कोई राजा या नवाब या मुगल या कोई भी उसको नहीं चला रहे हैं, स्थानीय समाज चला रहा है। और वहां कौन से विषय पढ़ाए जा रहे हैं इसकी भी उस पर चर्चा है। उसमें गणित और व्याकरण तो पढ़ाया ही जा रहा है, लेकिन साथ साथ में उसमें बहुत डाइवर्सिटी है। फिर कहीं पे एग्रीकल्चर पढ़ाया जा रहा है, कहीं पे ज्योतिष पढ़ाया जा रहा है, कहीं पे एस्ट्रोनॉमी पढ़ाई जा रही है, वगैरह वगैरह। और उसमें बहुत डिविजन्स हैं, क्योंकि कहीं पे प्राइमरी लेवल के ही स्कूल है एक साधारण, और जो कुछ ऐसे केंद्र हैं जैसे बिष्णुपुर एक केंद्र है, जैसे बनारस एक केंद्र है, वहां पे हायर Education के चीजें हैं। तो ये Beautiful Tree में मिला मुझे, और मैंने देखा तो मैं, मेरे को बहुत वो हुआ, और फिर मैंने धर्मपाल जी को कांटेक्ट किया। तो धर्मपाल जी से उसके बाद ऐसी मेरी बैठ गई कि धर्मपाल जी उसके बाद हर गर्मी में मेरे साथ करीब एक महीने दो महीने यहाँ रहने के लिए आ जाते थे मसूरी में, और उनसे बहुत चर्चाएं होने लगी। तो ये जो महिलाओं ने कहा था कि भाई आपकी शिक्षा तो हमको बर्बाद कर रही है, हमारे बच्चे ना घर के रहते हैं ना घाट के रहते हैं, इस बात की चर्चा मैंने धर्मपाल जी से की। तो धर्मपाल जी ने हंस के मुझसे पूछा, तुमने गांधी जी को पढ़ा है क्या? तो मैंने सोचा, तो मैं बोला गांधी जी को जानते हैं, गांधी जी के प्रति श्रद्धा भी है, थी मन में, और मैं गांधी जी के कुछ कोटेशंस तो जरूर पढ़ा था, लेकिन गांधी जी को पढ़ा ये मैं नहीं कह सकता था। गांधी जी के बारे में पढ़ा था थोड़ा बहुत, गांधी जी को नहीं पढ़ा था। तो मैंने कहा नहीं। तो उन्होंने मेरे से पूरा गांधी वांग्मय मंगवाया। ये पीछे आप जो देख रहे हैं ये पूरा गांधी वांग्मय है, हिंदी और अंग्रेजी दोनों में, क्योंकि उन्होंने कहा कि ओरिजिनल को पढ़ना चाहिए अगर हो सके तो। अगर अंग्रेजी में कहा है तो अंग्रेजी में पढ़ो, हिंदी में कहा है तो हिंदी में पढ़ो, गुजराती में कहा है तो तुम नहीं पढ़ पाओगे, वो अलग बात है, लेकिन जहां तक हो सके ओरिजिनल सोर्स में जाओ। तो हमने दोनों हंड्रेड वॉल्यूम सेट मंगाए और शुरू में धर्मपाल जी ने करीब 40-50 लेखों की सूची या स्पीचेस की सूची मुझे दे दी कि ये पढ़ लो। और उसके बाद तो खुद मेरे को समझ में आने लगा कि क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है। तो मैं पढ़, पढ़ा। तो मुझे समझ में ये बात आई कि गांधी जी जो बात कह रहे हैं सौ साल पहले 1908, 9, 16, 17, 18, और जो ये महिलाएं आज मुझे कह रही है, इसमें कोई फर्क नहीं। गांधी जी ये कह रहे हैं कि ये अंग्रेजी शिक्षा ने हमारे स्कूल और हमारे घर, इसकी दूरी बहुत बढ़ा दी है, इसके बीच में बहुत बड़ा फासला कर दिया है। They have got alienated, दोनों में समानता नहीं रह गई। तो घर में बच्चा एक बोली भाषा बोलता है, स्कूल जाता है दूसरी बोली भाषा बोलता है। आज भी बहुत जगह घरों में हम हिंदी बोलते हैं घर में, या और कोई भाषा बोलते हैं, और स्कूल में बच्चा जाता है अंग्रेजी मीडियम में, वहां अंग्रेजी बोलता है। तो घर की भाषा अलग, स्कूल की भाषा अलग, घर का पहनावा अलग, स्कूल का पहनावा अलग। यूनिफॉर्म की बात नहीं हो रही है, पहनावे की बात हो रही है। यानी घर में लुंगी पहनेगा, धोती पहनेगा, कुछ और तरह का कप। सौ साल पहले याद करिए, भारत के सौ साल पहले या दो सौ साल पहले, घर में कुछ और पहन रहा है, स्कूल में पैंट कमीज पहन के जा रहा है। घर में वो पालथी मार के, आलथी पालथी मार के जमीन पे बैठता है, चाहे राजा हो या नवाब हो, वो लोग भी आलथी पालथी मार के तख्त पे बैठते हैं, जमीन पे पांव लटका के नहीं बैठते। स्कूल में जाके पांव लटका के बैठता है बेंच पे। इसी तरह हर सांस्कृतिक आयाम, रहन सहन, बोली भाषा, हर आयाम जो संस्कृति के होते हैं, उसमें स्कूल अलग और घर अलग, और बहुत हद तक आज भी ये हो रहा है। अब जो लोग ज्यादा अपने आप को विकसित मानने लगे, हमारे आपके जैसे लोग जो अंग्रेजी अंग्रेजी बोलने लगे घरों में, और घर के घर का रहन सहन उस तरह का हो गया, उसमें थोड़ा फर्क आया, लेकिन पूरा नहीं आया अभी भी, अभी भी नहीं आया पूरा। इसलिए बच्चे की घर की दुनिया अलग होती है, हो जाती है, और स्कूल की दुनिया एकदम अलग हो जाती है। वो वहां पे शुरू शुरू में बहुत अनकंफर्टेबल फील करता है, बहुत असहज फील करता है। और सौ दो सौ साल तो ये बच्चा होने क्या लगता है कि धीरे धीरे इस बच्चे के मन में ये भाव आने लगता है, बिना किसी के कहे, कि मेरा घर ठीक नहीं है, मेरी संस्कृति ठीक नहीं है, मेरा माहौल ठीक नहीं है, और ये जो स्कूल जिसको, जिसका प्रतिनिधित्व करता है वो ठीक है, वो उस तरफ जाना है मुझे। अनजाने एक हीनता का भाव, a sense of inferiority and shame एक तरफ, और दूसरी तरफ एक टेंडेंसी टू इमिटेट आ जाती है। आज अगर आप भारत के समाज को देखें, जो लोग पावरफुल पोजीशंस में भी बैठे हैं, आईएएस अफसर हों, मीडिया के लोग हों, एकेडमिक दुनिया के लोग हों, बड़े अफसरान हों, उनको आप देखिए, उनमें नकल की प्रवृत्ति आपको दिखाई देगी अगर आप ठीक से देखेंगे तो। मैंने देखा है, मैं एनडीटीवी, इंडिया टुडे जैसे टीवी चैनलों पे मैं देखता हूं कि जब ये कोई अमेरिकन सेनेटर से बात करते हैं, सो कॉल्ड बड़े पत्रकार, तो आप इनकी बॉडी लैंग्वेज देखिए, और जब ये कोई देसी आदमी से बात करते हैं तो इनकी बॉडी लैंग्वेज देखिए। इनमें एक अकड़ आ जाती है जब देशी आदमी के साथ बात करते हैं। इनमें एक सुपीरियॉरिटी, सेंस ऑफ सुपीरियॉरिटी आ जाता है जब ये देसी आदमी के साथ बात करते हैं। और जब ये किसी अमेरिकन सेनेटर से या ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर से बात करते हैं तो थोड़ा सहम जाते हैं, डर नहीं है, वो एक अलग तरह का। जैसे कोई आदमी पांच सितारा होटल में या एयरलाइन में जाकर के अंग्रेजी में बात करने लगता है, कोई बोलता नहीं है, अपने आप होने लगता है। ये जो है, ये भारतीय मानस का विकृत चीज का मैनिफेस्टेशन है। कोई ना कोई विकृति हमारे अंदर आ गई है इस 200 साल में, जिसकी वजह से हमारे हमारा बिहेवियर अपने आप, हम कुछ दबाव में आ जाते हैं, एक अनजाने दबाव में आ जाते हैं। अब मैं धर्मपाल जी की एक और बात की तरफ आपका इशारा करता हूं, और ये सब बातें मैं शिक्षा को जोड़ के ही बोल रहा हूं, क्योंकि शिक्षा कोई अलग थलग चिड़िया नहीं है, इसका इन सब बातों से, आत्मविश्वास से सीधा सीधा संबंध है। 1824 में बंगाल के कलकत्ते के बाहर बैरकपुर के कंटोनमेंट में एक सिपाही विद्रोह हुआ 1824 में, जिसको अंग्रेजों ने काबू में कर लिया जल्दी ही। जैसे वो करीब करीब वैसा ही था जैसा मेरठ में अठारह सौ सत्तावन में हुआ, लेकिन वह वो कंट्रोल में नहीं आया, इसको कंट्रोल में कर लिया 1824।
लेकिन अंग्रेज बहुत हिल गए। अंग्रेज आंदोलनों से उतने हिलते नहीं थे जितने कि सिपाहियों के विद्रोह से हिलते थे, क्योंकि कंट्रोल उन्हीं से करते थे। तो 1824 के विद्रोह से ये बुरी तरह हिल गए। उस टाइम कलकत्ते में राजधानी थी, पर कंट्रोल कर लिया। पर इस इस बात की चर्चा भारत के उस समय के जगह, उस समय governor general Lord Bentinck, William Bentinck, British secretary of state के साथ होता रहता है इस स्थिति के बारे में कि भाई कैसे है, ठीक है कि नहीं है। अठारह सौ पत्र लिखता है बेंटिक सेक्रेटरी ऑफ स्टेट का है, धर्मपाल जी के काम में ये मिल गया। उसमें वो लिखता है Bentinck, now there is nothing to worry because the educated Indian has started leaving his own ways, and with the money thus saved, he is spending that money either to imitate us or to entertain us. आप सोचिए कितनी गहरी बात है। वो बोल रहा है कि एजुकेटेड इंडियन जो है वो अपने तौर तरीके छोड़ दे रहा है। क्या है उसके तौर तरीके, उसको भी इलैबोरेट किया उसने कि हिंदुस्तान का आदमी, भारत का आदमी बहुत बड़ी तादाद में दान दक्षिणा करता है, बहुत बड़े बड़े रूप में दान दक्षिणा करता है। वो दान दक्षिणा अब देना उसने बंद कर दिया है और उस बचे हुए पैसे को या तो हमारे हमारी नकल करने में या हमको एंटरटेन करने में वो खर्च करता है। कौन करेगा ये काम? जिसके मन में कहीं ना कहीं दबी हुई एक हीनता का भाव और नकल करने की प्रवृत्ति होगी, वही करेगा। ये प्रवृत्ति अंग्रेजी शिक्षा से जोड़ के हमको देखना पड़ेगा, तब बात समझ में आएगी। और ये मैं आपको आज भी मैं आपको इसके प्रमाण दे सकता हूं कि ये हो रहा है। हम लोगों ने एक जमाने में भारत की अलग-अलग राज्यों में चलने वाली पाठ्य पुस्तकें, टेक्स्ट बुक्स का विश्लेषण किया, छह प्रकार की। और वो छह प्रकार कौन सी थी? जो सीबीएसई स्कूलों में जो पाठ्य पुस्तकें हैं एनसीईआरटी की, जो अंग्रेजी मीडियम स्कूल में सेंट जेवियर्स वगैरह में जो आईसीएसई स्कूल्स हैं उनकी पाठ्य पुस्तकें, आ, हमारे उत्तराखंड बोर्ड की, हमारे यूपी बोर्ड की, तमिलनाडु बोर्ड की और आरएसएस जो स्कूल चलाते हैं विद्या मंदिर और शिशु मंदिर के नाम से, उनकी किताब। तो हमने छह प्रकार की किताबों का विश्लेषण किया और हमारा निष्कर्ष ये निकला कि ऊपर ऊपर से फर्क है। जैसे आरएसएस वाली स्कूलों में हो सकता है महाराणा प्रताप पर एक चैप्टर हो, शिवाजी पर एक चैप्टर हो, और हो सकता है बाकी सिलेबस में शिवाजी और महाराणा प्रताप पे बहुत थोड़ा सा लिखा गया हो और अकबर पे हो, लेकिन अंडरलाइंग वैल्यू सिस्टम एक ही है। और वो क्या है उसका एक झलक आपको देता हूं। यूपी बोर्ड की हिंदी हिंदी भाषा सिखाने की किताब है, कक्षा तीन की, उसका नाम है ज्ञान भारती भाग तीन। उसमें एक चैप्टर है सरोजनी नायडू। उस किताब को अगर आप खोलेंगे, पहले ही पेज पे शुरू के पैराग्राफ में लिखा है, सरोजनी नायडू बहुत होशियार थी। तीन साल, तीसरी कक्षा का बच्चा पढ़ रहा है, उसकी उम्र है आठ साल नौ साल। सरोजनी नायडू बहुत होशियार थी, पांच साल की उम्र में अंग्रेजी में सुंदर कविता लिख लेती थी। ये कौन पढ़ रहा है? यूपी का गांव का बच्चा जो स्कूल जा रहा है वो ये पढ़ रहा है। वो कहा, उसकी घर की बोली क्या है? अवधी है, ब्रज है, भोजपुरी है, हिंदी बोल लेता है। अंग्रेजी को वो उसने मान रखा है कि कोई बहुत ऊंची चीज है। और वो किताब, हिंदी की किताब में ये पढ़ता है कि सरोजनी नायडू होशियार थी, और दूसरी लाइन में पढ़ता है वो अंग्रेजी में पांच साल में कविता लिखती थी। तो इसकी तो जिंदगी गई, इसको तो एबीसी भी नहीं आता है। तो इसके मन में जो आघात लगेगा मनोवैज्ञानिक साइकी पे, वो ऐसा आघात लगेगा जो जिंदगी भर जल्दी से भरने वाला नहीं है। और ये हमने 200-250 साल से इस देश के साथ किया है और अभी भी करते जा रहे हैं। और इसमें हिंदी अंग्रेजी का सवाल नहीं, हमारे हिंदी पत्रकार भी यही करते हैं, हमारे हिंदी भाषी नेता भी यही करते हैं, हमारी हिंदी हिंदी क्षेत्रों से निकले और दूसरे क्षेत्रों से निकले गैर, कलकत्ता तो बहुत एंग्लिसाइज्ड रहा है हमेशा ही, पर कलकत्ते को छोड़ दें, बंबई को छोड़ दें, मद्रास को छोड़ दें, और जो रीजनल जगह से जो लोग आते हैं, जो प्रोविंशियल टाउन से जो लोग आते हैं, वो भी यही मानसिकता में है।
और ये सर्वव्याप्त हो गया है। तो ये एक बहुत बड़ा एक रोग है जो शिक्षा उसको उस पर काम करने की बजाय उसको और पुख्ता किए जा रही। मैं इस बात पे आपका ध्यान आकर्षित करना चाहता हूं। एक बहुत बड़े लेखक हुए जिसके नाम से आप सब परिचित होंगे, उनको नोबेल प्राइज भी मिला था एक जमाने में, अब रहे नहीं, भारतीय मूल के थे, ट्रिनिडाड में जाकर उनके परदादे बस गए थे। उनका नाम था विद्यासागर नॉयपॉल, वी एस नॉयपॉल। उन्होंने एक, एक किताब लिखी है, द वुंडेड सिविलाइजेशन, घायल सभ्यता। वो भारत है। पहले 800, 700, 800 साल का इस्लामिक युग में आप पे आघात लगा, उसमें आप डरे, आप बुरी तरह डर गए और आपको आपकी घर की, घर के अंदर की दुनिया अलग हो गई और बाहर की दुनिया अलग हो गई। आपका राज्य आपके घर तक सिमट गया। बाहर आप बोले बच के रहो, बस अपने काम से काम रखो, ये आपकी मेंटेलिटी में घुस गया। उसके बाद अंग्रेज आए, अंग्रेजों ने वो डर तो वैसा का वैसा रखा, डर में कोई कमी नहीं आई क्योंकि उन्होंने भी उतने ही अत्याचार किए, लेकिन उसके ऊपर करेला और नीम चढ़ा वाला भाव हो गया। उन्होंने आपको एक सेंस ऑफ इंफीरियोरिटी या सेंस ऑफ शेम भी दे दिया जो कभी भी इस्लामिक युग में आपको नहीं था। आपने कभी भी अपने को कम नहीं माना उनसे, डरे पर कम नहीं माना। अंग्रेजों के राज में आप डरे भी और आपने अपने को कम भी मान लिया। तो ये जो है इसका मिला जुला असर, और आजकल इस पे साइकोलॉजिस्ट बोलते हैं कि ये जो घाव होते हैं साइकोलॉजिकल, ये ट्रांस जेनरेशनल होते हैं, यानी ये खाली मेरे साथ खत्म नहीं होगा, ये सात आठ बारह पीढ़ी तक चलता है। तो ये जब अगर भारत को, मुझे लगता है हमको हील करना पड़ेगा, हमको उसको स्वस्थ करना पड़ेगा, और स्वस्थ करने के लिए पहले हमको बीमारी को समझना पड़ेगा, ये जो घाव है इसको समझना पड़ेगा। और शिक्षा में ये काम अभी भी नहीं हो रहा है, मैं ये मानता हूं। एक मेरी बात का एक सेक्शन मैंने झलक आपको दी, अब मैं दूसरे तरफ आपका ध्यान ले जाना चाहूंगा। वो ये कि जब हम शिक्षा की बात करें आज की, तो हमको आधुनिक शब्द जोड़ना पड़ेगा। ये शिक्षा हम कहते हैं तो हमको लगता है इसे पूर्ण पूर्ण है, ये शिक्षा शिक्षा नहीं है। मेरे एक गुरु तुल्य हैं सैमदोंग रिम्पोचे, वो हमेशा बोलते हैं कि भाई ये Education है, ये शिक्षा नहीं है, शिक्षा तो कुछ और चीज है। तो मैं भी उसी उसी पे खड़ा हूं और मैं ये मानता हूं कि जो ये आज की शिक्षा है, इसलिए मैं इसको आधुनिक शिक्षा कहता हूं। ये आधुनिक शिक्षा ने अपनी अपना उद्देश्य इतना छोटा कर लिया है और वो भी पूरा नहीं कर पा रही है कि इसके बाकी के संदर्भ जो लार्जर कॉन्टेक्स्ट है वो तो गायब ही हो गया है। इसने अपने आप को सिर्फ वैसी एक कोई वस्तु बना लिया है जिसके माध्यम से आपको शायद नौकरी मिल जाएगी या थोड़ा अहंकार आप उसके लायक हो जाएंगे, उस अहंकार के कि मैं देखो भाई आईआईटी से निकला हूं, मैं इंजीनियर हूं, मैं बीए किया हूं, मैं एमएससी किया हूं। इसका अहंकार आप रखने के लायक हो जाएंगे, अहंकार, या आपको उसके बेसिस पे कोई नौकरी मिल जाएगी, बस इससे ज्यादा कुछ नहीं। आधुनिक शिक्षा जब हम कहते हैं तो हमको आधुनिकता को समझना पड़ेगा। ये आधुनिकता कितनी फॉल्स है, कितनी इल्यूजनरी है, इसको हमको समझना पड़ेगा। इसकी कोई, इसका कोई पेंदा नहीं, इसकी कोई बेसिस नहीं है। और कभी भी कोई भी बात की बेसिस एक ही हो सकती है और वो बेसिस है सत्य। सत्य कौन सा? सत्य यह नहीं कि मसूरी में अभी 18 डिग्री तापमान है, ये सत्य नहीं है, ये तथ्य है, ये एक फैक्ट है और ये फैक्ट दो घंटे बाद बदल जाएगा। अभी 18 डिग्री है, दो तीन घंटे बाद ये 17 डिग्री हो जाएगा। तो फैक्ट जो होता है वो टाइम और स्पेस से बंधा हुआ रहता है, समय और स्थान दोनों से बंधा हुआ फैक्ट होता है। पर सत्य जो होता है वो समय से भी परे है और स्थान से भी परे है, वो हमेशा एक जैसा होता है, इसलिए उसे हम सनातन कहते हैं, एटर्नल कहते हैं, पेरेनियल कहते हैं।
तो बेसिस किसी भी चीज की बेसिस सत्य ही हो सकता है और कोई नहीं हो सकता, क्योंकि खिसकता रहेगा। बेसिस तो वही हो जो कि अडिग हो, जो अचल हो, जो वैसी। आज की शिक्षा में, बल्कि मैं कहूंगा आज की आधुनिकता में सत्य की कोई जगह नहीं।
प्रमोद जी कहाँ ये अटक गए? अच्छा ठीक है।
सबका अपना अपना सत्य होता है। ये आज की शिक्षा पढ़ा रही है। तो क्या है, आपको रसगुल्ला खाना है, मुझे गुलाब जामुन खाना है, ये आपका सत्य है, मेरा, ये मेरा सत्य। यहां तक ले आए वो बात। पर ये सत्य नहीं है, ये प्रेफरेंस है, ये आपकी प्रेफरेंस है, ये आपका परसेप्शन हो सकता है, आपकी ओपिनियन हो सकती है, मेरी ओपिनियन कुछ और हो सकती है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि सत्य एक नहीं है, सत्य तो एक ही है। तो हमने आज की शिक्षा में सत्य की स्पेस रिप्लेस कर दी है किससे? फैक्ट से। आज का बच्चा सत्य को फैक्ट मानता है, उसको सत्य की कोई समझ नहीं है। आज का बच्चा जानकारी को नॉलेज बोलता है, इंफॉर्मेशन को नॉलेज बोलता है, but all information needs to be remembered. कोई भी एक भी इंफॉर्मेशन ऐसी नहीं है जिसको आपको याद रखना नहीं पड़ेगा। या तो याद रखिए या डायरी में नोट करिए, कंप्यूटर में नोट करिए। इंफॉर्मेशन भी समय और स्थान से बंधी हुई होती है, लेकिन ज्ञान जो होता है, दो प्लस दो चार, जिस दिन आपको समझ में आ गया, आपको याद रखने की जरूरत नहीं है। जब तक आपको जोड़ और गुणे का संबंध नहीं पता था, तब तक आपको पहाड़े याद रखने पड़ते थे। छह सत, छह सत्ते बयालीस, बच्चे को पता नहीं है छह सत्ते बयालीस का क्या मतलब है, वो रट रहा है, लेकिन उसको एक दिन समझ में आ जाता है कि सात को छह बार जोड़ेंगे तो बयालीस आएगा, छह को सात बार जोड़ेंगे तो बयालीस आएगा, तो उस, ये उसका ज्ञान हो जाता है। उसके बाद मेमोरी उसको मदद कर सकती है, पर मेमोरी पे वो डिपेंडेंट नहीं है।
ज्ञान अपना होता है। और आज के दिन इंफॉर्मेशन को ज्ञान कह रहे हैं ये लोग। आप कौन बनेगा करोड़पति देख लीजिए, वो दिन में चार बार वो आदमी बोलता है, वाह क्या ज्ञान है, ज्ञान है। अरे भाई इंफॉर्मेशन है। बाजार में जाओ, अगर जनरल नॉलेज की किताब आप खरीदोगे उसमें एक भी ज्ञान की बात नहीं है, उसमें सारी की सारी इंफॉर्मेशन है, पर किताब की हेडिंग है जनरल नॉलेज। तो ये बहुत बड़ा भ्रम फैलाया जा रहा है जिसमें एक लोअर वैल्यू को एक हायर वैल्यू पे इंपोज किया जा रहा है, इंफॉर्मेशन को नॉलेज पे इंपोज किया जा रहा है, फैक्ट को सत्य पे इंपोज किया जा रहा है, वर्ड को मीनिंग पे इंपोज किया जा रहा है, फैसले को न्याय पे इंपोज किया जा रहा है। न्याय फैसला नहीं होता। एक बार एक मेरे गुरु थे नागराज जी, उनके पास वेंकटचलैया जी आए, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस, रिटायर होने के बाद। तो हमारे नागराज जी ने उनसे पूछा, मैं वहीं था, उन्होंने पूछा कि भाई तो आपको सब लोग न्यायमूर्ति कहते हैं, हमको बताइए न्याय क्या होता है। तो वेंकटचलैया ने कहा, बाबा हम न्याय नहीं जानते, हम लोग तो फैसला करते हैं। बहुत बड़ी बात है। पर आज के ये वेंकटचलैया बोल दिए ये बात, लेकिन आप एक आम आदमी से पूछिए, वो न्यायालय, न्यायमूर्ति, फैसला ही उसके लिए न्याय है। फैसला तो एक किताब का इंटरप्रिटेशन होता है ना। वो किताब जिसको आप कॉन्स्टिट्यूशन कहते हैं, वो किताब किसने लिखी? अल्लाह मियां ने नहीं लिखी, ईश्वर ने नहीं लिखी, वो कोई वेद पुराण नहीं है, हम लोगों ने लिखी। और वो जो लिखी उसको दस बार बदल दिया है, सौ बार, उसमें कितने अमेंडमेंट्स हो गए। तो वो अल्लाह मियां की होती तो बदलती बदलती नहीं, वो वैसी की वैसी रहती। और उसको उसी पे जब जज होता है वो उसको पढ़ के उसको इंटरप्रेट करके फैसला देता है। That is not न्याय। गांधी इस पे काफी बात करते हैं, न्याय और कानून को वो एकदम अलग-अलग बातें मानते हैं। पर ये हमारी शिक्षा में नदारद है, बिल्कुल नदारद है। तो मैं खाली इस बात पे अब आपका ध्यान ला, लाना चाहता हूं कि देखिए, हर वास्तविकता, ये संसार है, इस एग्जिस्टेंस है, एग्जिस्टेंस में वास्तविकता है। वो वास्तविकता घोड़े घोड़े गाड़ी की हो, मकान की हो, हमारी आपकी हो, या सत्य की हो, प्रेम की हो, सम्मान की हो, विश्वास की हो, स्वतंत्रता की हो, स्वराज की हो, ये सारे शब्द जो हैं वो किसी न किसी वास्तविकता को इंगित करते हैं।
शब्द अदरवाइज कोई मीनिंगलेस है। अगर वो कोई वास्तविकता को अगर इंगित नहीं करते हैं जो भाषा से परे है। सारे के सारे शब्द भाषा में होते हैं, अंग्रेजी में होंगे, हिंदी में होंगे, बांग्ला में होंगे, तमिल में होंगे, फ्रेंच में होंगे, जर्मन में होंगे, लेकिन वो जिस चीज को इंगित कर रहे हैं, जिस वास्तविकता को इंगित कर रहे हैं, वो भाषा से परे है, वो सार्वजनीन है, सार्वकालिक है, और अगर वो है तो वो सत्य है, अदरवाइज वो धको, वो भ्रम है। तो अगर वो सत्य है तो उस सत्य को मैं नाम दे रहा हूं आपके साथ सम, सिर्फ संप्रेषण के लिए, उसको मैं स्थिति का नाम दे रहा हूं। और ये जो दिखने वाला है उसका पक्ष, ये जो सेंसोरियल उसका पक्ष है, जो दिखाई देता है, सुनाई देता है, सूंघा जाता है, टेस्ट किया जाता है, छू सकते हैं, ये वाला जो पक्ष है, जो मटीरियल पक्ष है, वो पक्ष को मैं नाम दे रहा हूं गति। और मैं उसके बाद दूसरी बात आपसे कह रहा हूं कि आज की आधुनिकता और आज की आधुनिकता, आधुनिक शिक्षा पूरी की पूरी गति आधारित हो गई है, पूरी की पूरी गति आधारित हो गई है। यानी आपकी और हमारी सफलता का मापदंड स्थिति न रहकर गति हो गई है। आपके पास कितने पैसे हैं, मेरे पास कितने पैसे, आप कौन से कॉलेज में गए, मैं कौन से कॉलेज में गया, आपने कितनी पढ़ाई पढ़ी, मैंने कितनी पढ़ाई पढ़ी, आप कितने बड़े घर में रहते हैं, मैं कितने बड़े घर में रहता हूं। कोई कंपैरिजन पे बेस्ड है, और कंपैरिजन उसी चीज का हो सकता है जो गति आधारित हो, जो मटेरियल हो, जो सेंसोरियल हो। और इसी को रैट रेस कहते हैं कि आप अपनी सफलता को गति में ढूंढ रहे हैं, और गति जो है वो मटेरियल है, और वो मटेरियल के मापदंड एक अदृश्य शक्ति बनाती है कि आज के दिन अगर आप आईआईटी जाओगे तो आप फन्ने खान हो, कल के दिन आप आईआईएम जाओगे तो आप फन्ने खान हो, और कुछ और समय बाद आप हार्वर्ड जाओगे तो आप फन्ने खान हो। ये कोई और तय कर रहा है, हम नहीं तय कर, हम नहीं तय कर। परंतु अगर मेरा ध्यान ज्ञान पे हो, अगर मेरा ध्यान सम्मान पे हो, पैसे पे नहीं, पैसे से सम्मान नहीं, सम्मान पे हो, तो मैं अपनी दिशा बदल सकता हूं और मैं स्थिर रह सकता हूं, और मैं इस कंपैरिजन की दुनिया से अपने को अलग करके अपने को स्वतंत्र कर सकता हूं। ये काम शिक्षा का होना चाहिए। यानी शिक्षा का काम एक ही है कि गति है, लेकिन गति से ज्यादा वरीयता स्थिति की है।
तो स्थिति को दिखाना, स्थिति की ओर ध्यान आकर्षण करना और बच्चे को ये समझ में आए कि ये दोनों एक ही सिक्के के दो पहलू हैं, लेकिन वरीयता स्थिति की है, वरीयता गति की नहीं है, कभी भी नहीं है। पर अगर तुम इसको इग्नोर करोगे स्थिति को, तो तुम फिर बच्चू फंस गए। फिर तुम अप, तुम्हारे, तुमको लगता है कि तुम स्वतंत्र हो, लेकिन तुम दूसरों के बनाए मापदंड पे चलते रहोगे दुनिया में हर समय। तुम स्वतंत्र नहीं हो सकते, बातें करोगे स्वतंत्रता की और फ्रीडम की। ये बात मेरी मुख्य बात है। और लास्ट में जाते जाते एक छोटी बात और कर, छोटी तो नहीं है, वो भी बड़ी बात मैं मानता हूं, वो ये कि हम, मुझे बहुत बाद में समझ में आया कि जब मैंने हमारे साधारण लोगों पे ध्यान देना शुरू किया, क्योंकि धर्मपाल जी और गांधी जी दोनों इस बात को बार-बार कहते हैं कि भारत के साधारण में कुछ है जो हमने खो दिया है। भारत के साधारण में बहुत बड़ी शक्ति का स्रोत है, लेकिन उसको भी पता नहीं है कि ये उसके पास है, और हम पढ़े लिखों ने तो बिल्कुल ही खो दिया है। तो मैंने उस पर ध्यान देना शुरू किया, तो मैंने पाया कि हाँ, साधारण में जितने भी मूल्यों की हम बात करते हैं वो आज भी उसमें है और बहुत हद तक वो उसमें जीता है, बहुत हद तक, पूरा तो नहीं पर बहुत हद तक। और हम पढ़े लिखे सिर्फ उनकी बात करते हैं। जैसे साधारण को अपने सहकर्मी या आसपास के लोग अगर मुसीबत में पड़े तो वो जितनी सहजता से मदद करेगा हर प्रकार की, उतनी सहजता से हम पढ़े लिखे लोग नहीं कर पाते। हम बहुत सारे कैलकुलेशन करते हैं। वो जित, वो हम, हमारे पास पैसा ज्यादा है लेकिन हम असुरक्षित ज्यादा है, उस, वो उतना असुरक्षित नहीं है, भले ही उसके पास उतना न हो, पर वो ज्यादा सॉलिड है उस सेंस में। उसमें असुरक्षा की भावना कम है, उसमें आस्था है। हम आस्था विहीन हो गए हैं। हमको न साइंस में आस्था है, न टेक्नोलॉजी में आस्था है, उपयोग करते हैं, और न ईश्वर में आस्था है। मंदिर जाते हैं लेकिन आस्था नहीं, उसको है। तो मैंने ये जब देखना शुरू किया, बारीकी से देखना शुरू किया, तो मैंने एक ही चीज फर्क पाया कि ये शिक्षा ने तो बहुत नुकसान किया है, लेकिन एक जो मोटा फर्क मुझे समझ में आया कि वो आस्थावान है और मैं आस्था विहीन हूं। मेरे को किसी चीज में आस्था नहीं है, मैं एकदम हिला हुआ हूं।
तो मैंने फिर देखना शुरू किया कि कोई भी काम हम करते हैं, मान लीजिए मैं आज भी निर्णय लूं कि मैं यहां से कलकत्ते आऊंगा कल, निर्णय ले सकता हूं, टिकट ले सकता हूं, पर उसके बाद मेरे हाथ में नहीं है कि मैं कलकत्ते पहुंच ही जाऊंगा। कुछ भी हो सकता है, लॉकडाउन लग सकता है, कोविड का कुछ संकट आ सकता है, एक्सीडेंट हो सकता है, अनेकों चीजें हो सकती, इन्फिनिटी तक। मैं प्रयास कर सकता हूं, लेकिन कलकत्ते पहुंचना मेरे बस में नहीं है। कलकत्ते जब मैं पहुंचूंगा तो उसमें बहुत सारी शक्तियों का सहयोग मुझे मिलता है, तब मैं जाके कलकत्ते पहुंचता हूं। और ये मैं बिल्कुल रैशनल बात कर रहा हूं, ये मैं अंधविश्वास की बात नहीं कर रहा हूं। आप अगर ध्यान देंगे आपको भी समझ में आएगा। परंतु आधुनिकता ने अहंकार दिया है मुझे कि जब मैं कलकत्ते पहुंचता हूं तो मैं छाती ठोकता हूं कि मैं आया कलकत्ते, मैं पहुंचा कलकत्ते। मैं सारा का सारा क्रेडिट अपने आप को देता हूं। और जब मैं नहीं पहुंचता तो मैं दूसरों को ब्लेम करता हूं या सर्कमस्टांसेस को ब्लेम करता हूं। तो ये जो नोन और अननोन का फील्ड है, ज्ञात और अज्ञात का फील्ड है, अज्ञात के क्षेत्र को ये हमेशा रहेगा, ये हमेशा इनफाइनाइट है और हमेशा रहेगा, और इसके साथ हमारा इंटरेक्शन होते रहता है। अज्ञात का हमको सिर्फ तब पता चलता है जब कोई चीज गड़बड़ हो जाती है या अचानक कुछ बहुत अच्छा हो जाता है। So I say uncertainty is a manifestation of the unknown into the field of the known, जो हमेशा उसकी पॉसिबिलिटी रहती है। ये भी हमारी शिक्षा का हिस्सा नहीं है। पर एक और बात आपको मजेदार बताऊं कि हमारी सारी भारतीय भाषाओं में इस फिलॉसफी को पिरो दिया गया है, सारी भारतीय भाषाओं में। मतलब मैं तमिल की भी बात कर रहा हूं, मैं तमिल नहीं जानता, पर मैं तमिलियनों से मिलके इस बात की पुष्टि की है। तमिल, तेलुगु, मलयालम, मराठी, गुजराती, मारवाड़ी, हिंदी, बांग्ला, कोई भारतीय बोली ले या भाषा ले, एक बात कॉमन है, हमारे यहां सब कुछ होता है। मेरा हाथ जल गया, मेरा हाथ जल गया, मैं गिर गया, मेरी शादी हो गई, मेरा बच्चा हो गया, बारिश हो गई, एवरीथिंग हैपन्स। अंग्रेजी में आई बर्न्ट my hand, मैंने अपना हाथ जलाया।
She gave birth to a child, they got married. Doership is the most prominent sense वहां पे जाता है। कोई ना कोई करने वाला है। हमारे यहाँ चीजें होती हैं। क्यों? क्योंकि मैं सिर्फ होने में इतना सा रोल प्ले करता हूं, बाकी होता है और मैं उसको एक्नॉलेज करता हूं भाषा के द्वारा। तो अंग्रेजी का पूरा जो कैरेक्टर है और यूरोपियन भाषाओं का जो पूरा कैरेक्टर है, भारतीय भाषाओं का जो पूरा कैरेक्टर है, उनका जो संसार है, ये दो अलग-अलग संसार है। हमारा विरोध नहीं है, लेकिन हमारा संसार कहीं बड़ा संसार है और हम उसको इग्नोर किए जा रहे हैं और हम, हमारा साइकी अभी भी उस संसार से ज्यादा मेल खाता है, लेकिन हम उसको छोड़ करके इस अंग्रेजी वाली दुनिया में प्रवेश करने को आतुर कातुर होते हैं और उसमें हम न इधर के रहते हैं न उधर के रहते हैं। तो हमें अगर कुछ करना है तो हमें अपनी जड़ों पे खड़ा होना पड़ेगा और शिक्षा उसमें जब तक रोल नहीं प्ले करेगी तब तक ये काम नहीं होने वाला है। ये सिर्फ पैबंद लगाने जैसा वाला काम अभी हो रहा है कि यहां से कपड़ा फट गया तो एक पैबंद यहां लगा दिया, तब तक दूसरी जगह फट गया, वहां कुछ पैबंद। आज के जितने काम हो रहे हैं शिक्षा में वो पैबंद लगाने वाले काम हो रहे हैं। बुनियादी काम तब होगा जब हम सनातन को शिक्षा में स्थापित करेंगे। धन्यवाद।
धन्यवाद पवन जी। पता नहीं चला वक्त कैसे बीत गया। जब आपने बंद किया बोलना तब घड़ी देखी तो कई बार लगता है कि किसी वक्तव्य को समय, समय सीमा में बांधना नहीं चाहिए, लगता है सुनते चले जाए। आपने बिल्कुल जो शिक्षा की बुनियाद है उस दुखते रग पे हाथ रखा। इससे पहले कि मैं लोगों से प्रश्न लूं, मैं आपसे निवेदन करूंगा, स्थिति और गति की चर्चा आपने की, इनका दो एक उदाहरण और दीजिए ना, इनका स्थिति और गति का, जिससे बात और स्पष्ट हो।
हाँ जी, देखिए, जैसे ये एक सत्य है कि हर मनुष्य सम्मान के साथ जीना चाहता है और हर मनुष्य विश्वास के साथ जीना चाहता है। इसके लिए मुझे जाकर के बराक ओबामा से पूछना नहीं पड़ेगा कि भाई ये बात तुम्हारे लिए सत्य है क्या, या अगर ओसामा बिन लादेन जिंदा होता तो उससे पूछना नहीं पड़ता, ये बात सत्य है, मैं यहां बैठ के जानता हूं। हमको तुम रसगुल्ला पसंद है कि नहीं ये पूछना पड़ेगा।
तो ये सत्य को पूछने की जरूरत नहीं है, अपने अंदर से हमको पता चलता है ये बात सत्य, ये तो पहली बात। सम्मान का भाव स्थिति है, पर जब मैं ये हाथ जोड़ता हूं ये उसका प्रदर्शन है, आपके प्रति मेरा सम्मान है, मैं हाथ जोड़ा। समस्या ये है, ये हाथ जोड़ना ईमानदारी से भी हो सकता है, यानी मेरे सम्मान से उपजा हुआ एक एक्शन है, ये ऑथेंटिक है, पर मन में भाव सम्मान का ना हो और फिर भी मैं हाथ जोड़ सकता। तो गति अगर फोकस्ड है तो गति में कोई जरूरी नहीं है कि उसमें ईमानदारी हो ही। एक तो ये बात, तो गति और स्थिति, ये गति है, सम्मान का भाव स्थिति है, लेकिन ये दोनों में सामंजस्य जब जब होता है तब तक मैं कंफर्टेबल फील करता हूं। एक बात। दूसरी बात कि आज की शिक्षा में इस पे बहुत जोर है, पांव छूने पे, इस पे good morning, good evening, smile. आजकल पर्सनालिटी हंसना सिखाते हैं कि आप कैसे स्माइल करें, मन में क्या भाव हो इस पे कोई बात नहीं होती। अच्छा, वो आदमी जो उसको भी सम्मान चाहिए तो वो फिर किसमें ढूंढता है सम्मान, कि सब हमको सल्यूट करें, सब मैं एक बड़ी गाड़ी लेके आता हूं उसको, क्योंकि सम्मान गाड़ी को मिल रहा है ये वो नहीं सोचता, मुझे नहीं मिल रहा है, गाड़ी को सम्मान मिल रहा है, सल्यूट गाड़ी को मिल रहा है, मुझे नहीं सल्यूट मिल रहा। पर क्योंकि हमारी शिक्षा ने फोकस सारा का सारा गति पे किया हुआ है, तो इसलिए वो गाड़ी को जो सल्यूट मिल रहा है वो अज्यूम करता है मेरे को मिल रहा है। तो ये जो जो डिस्टेंसिंग है, अगर आप वही बात, ज्ञान जो है, ज्ञान स्थिति मान सकते हैं और इंफॉर्मेशन को आप गति का हिस्सा मान सकते हैं, अर्थ को आप स्थिति का हिस्सा मान सकते हैं। अर्थ, अर्थ किसका होता है? वास्तविकता का अर्थ, डिक्शनरी वाला अर्थ नहीं। डिक्शनरी वाला अर्थ तो फिर से कुछ शब्दों का जाल है, लेकिन आपको जब समझ में आता है पानी क्या है, आपको पता चलता है इससे मेरी प्यास बुझती है और इससे आग बुझ जाती है और इसको हर प्राणी इसकी, की कोई जरूरत होती है इसकी, ये उसका अर्थ है। अब उसको शब्द कुछ भी दें आप, वो गौण बात है। तो हमारी, मैं ये स्थिति पे अगर हमारा टीचर का और हमारी शिक्षा का फोकस हो, तो आपकी शिक्षा की जो तरीका होगा वो ध्यान आकर्षण का तरीका होगा। Because आप कभी भी अर्थ को आप ध्यान आकर्षण करवा सकते हैं। It's like like आपके घर में कोई वस्तु छुपी हुई है और मैं बोलूं प्रमोद जी मुझे पता है वो वस्तु कहाँ है, आपको नहीं पता है। मैं बोलूंगा प्रमोद जी जरा बाएं जाइए, उस कमरे में जाइए, आप पहुंच गए, अब थोड़ा बेड के नीचे जाइए और सडनली आपको वो चीज दिख जाती है। वो दिखना आप ही को पड़ेगा, मैं खाली ध्यान आकर्षण कर सकता हूं। तो ये शिक्षा में ये ध्यान आकर्षण की विधि ही गायब हो गई। अब हम लोग बोलते हैं learning by doing, that's not enough. Learn, learning happens by drawing the attention of the learner towards that which is, which is I S capital, जो है, है माने जो वास्तविकता में है, which is existential. You have to see it. If you pay attention, you will see it. तो स्थिति has to be shown by doing ध्यान आकर्षण। गति can be, आप ये ग्लास है, आप दिखा सकते, ये ग्लास है, ये तो मटेरियल ऑब्जेक्ट है ना, आप सब दिखा सकते, बोल सकते हैं, लेकिन जो स्थिति है उसको आपको ध्यान आकर्षण ही करना पड़ेगा। सम्मान आपको कहना पड़ेगा। प्रमोद जी, आप कोई ऐसे व्यक्ति के बारे में सोचिए जिसको सोचते ही आपके मन में श्रद्धा का भाव पैदा हो जाता है, और आप बोले हाँ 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 मैं जानता हूं ऐसा। ये जो हुआ आपके मन में, ये सम्मान है, ये श्रद्धा है, उसको हम दिखा नहीं सकते, वो स्थिति है।
धन्यवाद पवन जी, आपने बहुत अच्छी तरह दोनों को फर्क को और उदाहरण देकर समझाया।
हुआ।
मेरे ख्याल से अब स्थिति और गति वाली जो समझ है वो और खुली है सामने हम लोगों के। अब मैं हमारे श्रोताओं से कहना चाहूंगा, यदि आपके मन में कोई प्रश्न हो आप पवन जी से कर सकते हैं। स्वागत है एक एक करके आपके प्रश्न। कोई भी अपना हाथ उठा।
मैं करूं?
हाँ जी,
प्रदीप जी कुछ पूछना
मैं करूं? कोई और नहीं करो।
हाँ जी, पवन जी
है अशोक कुमार ठाकुर,
हाँ, कोई और नहीं करे तो मैं करूं, मैं बाद में।
नंबर से कीजिए, कोई दिक्कत नहीं।
हाँ हाँ, बोलिए बोलिए ठक्कर जी।
कौन पूछ रहे हैं?
अशोक कुमार ठाकुर ने उठाया था।
अशोक कुमार।
अशोक, हाँ अशोक जी, हाँ अशोक ठाकुर जी, हाँ, पूछिए आप।
जी, अ, गुरुदेव को प्रणाम। टीचर डे पे बड़ी अच्छी आज हमने काफी
चाहते
सीखी और क्योंकि जितनी बार आपको सुनता हूँ और तो शब्दों में अर्थ अर्थ में जो वास्तविकता है, दूरी कम हो जाती है, जल्दी पहुंचता हूँ और ये एक बड़ी उपलब्धि रहती है, क्योंकि नहीं तो अर्थ और वास्तविकता से दूरी बनी रहती है। आपके सुनने के बाद एनर्जी आ जाती है और बस इतना ही कहना है कि आपको स्वस्थ देख लिया। अभी दीदी से बात हुई थी, तबीयत ठीक नहीं थी और आपको स्वस्थ देख लिया टीचर डे पे। इतना ही कामना है कि आप हमेशा ही स्वस्थ रहें और ज्ञानवर्धन हम लोगों का मार्गदर्शक भी करते हैं। मैं इतना ही कहना है आपसे।
ये अशोक जी एक बहुत ही विलक्षण स्कूल दिल्ली में चलाते हैं।
अच्छा जी।
कभी आप लोग दिल्ली जाएं, इनके स्कूल को जरूर विजिट करें। इन्होंने ऐसे ऐसे काम किए हैं, अगर मैं आपको बताऊंगा तो आप बोलेंगे ये कहानी सुना रहा है।
अच्छा।
माने इनके बच्चे जापानी बोलते हैं, इनके बच्चे फ्रेंच बोलते हैं, छोटे छोटे बच्चे। और इनका एक अनुबंध हो चुका है जापानी सरकार से कि इनके बच्चे वहां से बहुत ही गरीब बस्ती में चलाते हैं और ये बच्चे निकल करके सीधे जापान में इनको ट्रांसलेटर्स का काम मिल जाता है बहुत तरह का। तो ये कैसे सिखाते हैं ये इन्हीं से समझना पड़ेगा। इनका स्कूल देखने लायक, बिल्डिंग वगैरह नहीं, बट जो इनकी पद्धति है और जो बच्चों के साथ ये कर रहे हैं वो पूरा का पूरा।
अच्छा। कहाँ है स्कूल उनका दिल्ली में?
अशोक ठाकुर,
किस जगह दिल्ली में?
अशोक जी, हाँ।
जी, दिल्ली में दिल्ली में मैं उत्तम नगर के अंदर द्वारका के पास एक एरिया है मोहन गार्डन।
अच्छा।
मोहन गार्डन में चलाता हूँ मुनि इंटरनेशनल स्कूल के नाम से।
अच्छा।
और मुनि कोई साधु मुनि नहीं, मेरी माँ का नाम है सर। कोई बहुत बहुत धार्मिक होने की जरूरत नहीं।
अच्छा अच्छा। बहुत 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 अच्छा।
वो मेरी माँ का नाम है। इतना ही कभी आइए, आप सबका स्वागत है।
बिल्कुल बिल्कुल।
आइए, आपका स्वागत है।
धन्यवाद। और और किसी का प्रश्न?
धन्यवाद।
हाँ प्रदीप जी आप पूछ रहे थे कुछ?
मैं मैं पवन जी से एक बात पूछना चाह रहा हूँ।
हाँ हाँ प्रदीप जी।
हाँ, मैं मैं पूछ रहा हूँ, सुन रहा हूँ ना मैं।
हाँ जी सुन रहे
पवन जी, आप बत्तीस साल पहले जब आपके वो गांव में आप पहुंचे और महिलाओं ने जब आपसे प्रश्न किया कि आपको बताया कि भाई हम दुविधा में पड़ जा रहे हैं, तो आपने बताया कि आपने इस अपनी यात्रा को कहाँ तक लाया, और मैं एकदम अभिभूत हूँ उस बात को सुनकर, मुझे एकदम अंदर में बड़ा अच्छा लग रहा, वो लग रहा है। मैं अल्टीमेटली फिर आपने जवाब खोज के खोजा निश्चित रूप से, आपने इतने पूरा जीवन, तो अब आप उनको क्या दिए और क्या कैसे, मतलब क्या किया फिर आपने कि वो दुविधा में ना पड़े?
हाँ, बहुत बढ़िया। देख, कोई और बोल रहा था? हाँ नहीं, हम लोगों ने बिल्कुल आपने बहुत अच्छा ही सवाल किया, मैं को बोलना चाहिए था ये बात। हम लोगों ने धीरे धीरे जो स्कूली ये जो टेक्स्ट बुक्स है उसको पढ़ाना छोड़ दिया करीब करीब। बहुत ही जरूरी आ, कभी होता था तो पढ़ाते थे।
अच्छा।
हम लोगों ने करा ये कि हमारी ये हमारा ये समझ बनी कि ये किताबें हमारे बच्चों को एक हीनता का भाव दे रही हैं और अपने समाज, अपने मोहल्ले, अपने संस्कृति से दूर कर रही है, एलियनेट कर रही है। जो बात मैंने थोड़ा इंगित भी की अपनी बात। तो हम लोगों ने नई तरह से पढ़ाना शुरू किया कि आसपास की जो चीजें थी, जैसे आसपास के खेती के तरीके, आसपास के पेड़ पौधे, आसपास के नदी नाले, आसपास के भोजन और व्यंजन, आसपास के तीज त्योहार, आसपास का मौसम, आसपास का स्थानीय ज्ञान, ये इसके अलग अलग हमने उसको विषय वस्तु बनाया और उसको समझाने के लिए उसको उस पे प्रोजेक्ट्स बनाए।
हम्म।
और वो जब प्रोजेक्ट्स बच्चे करते थे तो उसमें बहुत कुछ वो अपने गांव के लोगों से समझ के आकर के क्लास में बताते थे। तो इसमें भाषा पढ़ाना तो बहुत ही आसान था, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, क्योंकि भाषा में लिखना, पढ़ना, बोलना ये और सुनना, ये चार चीजें होती है, तो ये तो आप आसानी से कर सकते हैं।
अच्छा।
इसमें जब खेत में आप ले गए तो खेत में आप इसको गणित से जोड़ सकते हैं, बहुत आसानी से हो जाता है। आप इसको साइंस के बहुत सारे मुद्दों से जोड़ सकते हैं, आप भूगोल और इतिहास से जोड़ सकते हैं। तो हम लोगों ने विषय को वस्तु नहीं बना करके वस्तु को विषय बनाया। आप समझ रहे हैं मेरी बात? मतलब अभी क्या है, फोकस क्या रहता है, विषय पे रहता है कि हिस्ट्री पढ़ाओ, ज्योग्राफी पढ़ाओ, साइंस पढ़ाओ।
हाँ,
हमने वस्तु को विषय बनाया, पेड़ पौधे को विषय बनाया। अब पेड़ पौधे को जब बच्चा पढ़ रहा है तो उसमें हिस्ट्री भी आ रही है, ज्योग्राफी भी आ रही है, स्थानीय ज्ञान भी आ रहा है, भाषा भी आ रही है, जो कुछ आ रहा है पर वो सहज रूप से आ रहा है, वो अपने आप स्वतः आ रहा है। और उसमें सबसे बड़ी बात यह हुई कि उसको पढ़ाते वक्त हमको स्थानीय ज्ञान का बहुत कुछ पता चला। जैसे उदाहरण के लिए पेड़ पौधे के प्रोजेक्ट जब हमने किए तो हमको पता चला कि यहाँ के स्थानीय लोग ये मानते हैं कि पेड़ के में कौवा कहाँ पे घोंसला बनाता है, ये आप लोगों को भी नहीं पता होगा।
हम्म।
पेड़ में कौवा कहाँ घोंसला बनाता है, उसकी पोजीशन को देख करके वो आदमी ये प्रेडिक्शन करता है कि इस साल अच्छी बारिश होगी या नहीं होगी। और पेड़ में घोंसला कब बनाता है, देखिए ये भी बात हम लोग को नहीं पता है कि सारे पशु पक्षी एक खास मौसम में ही बच्चे देते हैं।
अच्छा।
आदमी की तरह बारह महीने नहीं देते। तो कौवा का कौवा जो है बसंत ऋतु में अंडे देता है, बसंत ऋतु में, मार्च, फरवरी मार्च, और फरवरी मार्च के समय उसको घोंसला बनाता है। घोंसला अगर पेड़ के पत्तों के ठीक बीच में होगा, यानी खूब सारे पत्ते हैं, तो वो आदमी बोलते हैं कि अब इस साल अच्छी बारिश होगी। बारिश कब होती है? फरवरी मार्च से तीन महीने दूर, जून जुलाई में। तीन महीने पहले उस किसान को पता चल जाता है कि इस साल अच्छी बारिश होगी या नहीं होगी। पेड़ के बहुत ऊपर अगर घोंसला बनाता है तो इस बार बारिश अच्छी नहीं होगी। और ये प्रोजेक्ट भी हमने स्कूल में किया कि भाई ऑब्जर्व करो कहाँ पे घोंसला बनाया है और इस साल बारिश को देखना कैसी आती है नहीं आती। ठीक है, ये स्थानीय ज्ञान है।
हम्म।
फिर एक और मजेदार बात पता चली कि सूर्यास्त के समय पश्चिमी आकाश जब सूर्यास्त होता है तो अगर वो रक्तिम होता है, ब्लड रेड, तो वो उस गांव में नौ महीने बाद तिथि के अनुसार, डेट के अनुसार नहीं, तिथि के अनुसार, क्योंकि तिथि हमारी लूनर कैलेंडर से संबंधित है और ये जो डेट है ये सोलर कैलेंडर से संबंधित है, तो लूनर कैलेंडर के हिसाब से नौ महीने बाद उस गांव में बारिश होके रहेगी।
हम्म। ठीक है। ठीक है।
इस पर भी हमने प्रयोग किया, ये भी सही निकला। उस गांव में कलकत्ते का आसमान आपको देखना पड़ेगा कलकत्ते की बारिश के लिए, क्योंकि वो ये मानते हैं कि सूर्यास्त के समय अगर रक्तिम होता है तो उस दिन धरती और आकाश का संभोग हुआ है और नौ महीने बाद संतान उत्पत्ति होगी तो बारिश होगी।
अच्छा।
ये उनकी मान्यता है, लेकिन ये सही है, ये इंपेरिकल साइंस है। You see, ये हमारे लोगों का जितना ट्रेडिशनल नॉलेज है वो चीजों के बीच के आपसी संबंधों के ऊपर बेस्ड है, और वो क्या पे बेस्ड है, what. It is not based on how और why, it is based on what.
भाई।
They have seen relationships. सूर्यास्त के समय रक्तिम होना और नौ महीने बाद बारिश होना, ये तीन जो चीजों को उन्होंने जोड़ा है और उससे उन्होंने एक कंक्लूजन ड्रॉ किया है, और ये इंपेरिकल नॉलेज है। तो जब हमने ये स्थानीय परिवेश से शिक्षण का काम किया तो इस तरह की तमाम चीजें स्वास्थ्य के बारे में, रोगों के बारे में, मौसम के बारे में, खेती के बारे में, बीजों के बारे में, बेल कब लगाओ, बेल बेल आपको पंचमी के दिन लगाइए तो फलेगी फूलेगी, और अगर कोई और दिन लगाएंगे तो होगी लेकिन उतनी अच्छी नहीं होगी।
अच्छा।
आपको अगर फसल काटनी है तो कृष्ण पक्ष में काटिए, आप शुक्ल पक्ष में मत काटिए। और ये भारत के प्राय सभी इलाकों में इस बात को माना जाता है। अगर आप कृष्ण पक्ष में काटेंगे तो उसमें कीड़े नहीं लगेंगे।
अच्छा।
और आज के माइक्रोबायोलॉजिस्ट इस बात को बोल रहे हैं कि हाँ ये बात ठीक
सर्विस करते हैं।
या तो इस तरह की बहुत चीजें पता चली। So we used to tell our children कि ये जानकारी तुमको कहाँ से मिली, तो बोलते थे हमारे नाना ने दी, दादा ने दी। तो हम बोलते थे वो तो पढ़े लिखे हैं क्या? बोले नहीं पढ़े लिखे नहीं है। तो हम बोले हाँ पढ़े लिखे नहीं है लेकिन शिक्षित है, ज्ञानवान है। तो पहली बार उस बच्चे को ये पता चलता था शिक्षित होना और पढ़ा लिखा होना दो अलग अलग चीजें हैं।
अलग अलग चीज
और उसकी छाती थोड़ी चौड़ी होती थी कि मेरा दादा भी पढ़ शिक्षित है, नहीं तो उसको तो बेवकूफ मान रखा था उसने अभी तक।
ठीक बात है। इसी प्रश्न का, आपके इस प्रश्न में से, उत्तर में से एक प्रश्न मुझे निकल के आता है मेरे पास, यदि मैं दो एक मिनट और लूं तो मैं ये कहना चाहता हूं कि जैसे समझ लीजिए कि जब ये अपने इस शिक्षा प्रणाली को जब हम कह रहे हैं 1800 में इंट्रोड्यूस किया गया हमारे आ, हमारे को हीन बनाने के लिए, समझ लीजिए शॉर्ट में यदि मैं कहूँ तो, तो आपने हीनता से उबारने का तो काम कर दिया, ठीक है, ये तो बहुत बढ़िया है, मेरे को गर्व हुआ अपनी शिक्षा पर।
हम्म।
लेकिन आधुनिकता की जो आप बात कर रहे हैं या हम आज की देश काल परिस्थिति की बात करें तो चीजें तो बदल रही हैं,
ठीक है
नई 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 नए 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 वो आ जा रहे हैं, आयाम आ जा रहे हैं जीवन में, तो उनको उनको फिर कैसे टैकल करे आज, वो कैसे करे फिर, वो खाली हीनता ही दूर करे या फिर अपने ज्ञान को भी और विस्तृत भी करे?
जी। नहीं देखिए,
आप प्रश्न समझ गए ना क्या?
अपने अपने को
प्रश्न में स्पष्ट हूँ।
अपने को सिर्फ पहले इसको देख लें कि एक हर चीज के दो पक्ष है, एक स्थिति पक्ष है, एक गति पक्ष है।
हम्म, ये ठीक है।
तो जो शब्द हम इस्तेमाल करते हैं वो शब्दों के पीछे कोई ना कोई वास्तविकता है, वास्तविकता का कोई ना कोई अर्थ है, और अर्थ का को इंगित करने के लिए एक शब्द है। ठीक है, ये हमको कड़ी समझ में आ गई। अब हम शब्द जो है वो अंग्रेजी में, जर्मन में, हिंदी में, मराठी में है। तो अब हम शिक्षा जब बोलते हैं तो हमारा फोकस शब्दों पे रहेगा या वास्तविकता पे रहेगा, ये हमको तय करना होगा। अगर वास्तविकता पे हम तय करते हैं कि वास्तविकता पे फोकस है, that doesn't mean कि हम शब्द को इग्नोर करेंगे।
हाँ, ठीक ठीक है,
ठीक है, पर हम उसको उस प्रायोरिटी हमारी वास्तविकता और अर्थ की रहेगी और ये उसके बाद में रहेगा।
वास्तविकता,
अभी क्या हो रहा है, प्रायोरिटी गड़बड़ हो गई है, तो हम हम फोकस अंग्रेजी पे करने लगे।
हाँ ठीक, ये समझ गए एकदम
मैं आपको बता, मैं शर्तिया आपको, मैं आपसे शर्त लेने को तैयार हूं, क्योंकि मेरा कुछ यूनिवर्सिटी में पढ़ाने का छोटा सा अनुभव है, ट्रिपल आईआईटी में, हैदराबाद में। वहां इंजीनियरिंग कॉलेज है, बढ़िया इंजीनियरिंग कॉलेज है, कंप्यूटर साइंस का है। मैं वहां के थर्ड फोर्थ ईयर स्टूडेंट्स के साथ कुछ समय बिताया है मैंने, और मेरा अपना अनुभव ये था।
ठीक।
और वहां के बच्चे जब वहां से निकलते हैं तो उनको लाख, दो लाख, तीन लाख, चार लाख की नौकरी मिलती है महीने की।
हाँ ठीक है,
बढ़िया रिकॉर्ड है उनका।
ठीक है।
इंफोसिस में जाते हैं, इस तरह की कंपनियों में जाते हैं। हमको ये लगता है कि ये बच्चे ये कहाँ से आते हैं? ये गांव के भी इलाके से आते हैं, छोटे छोटे शहरों से आते हैं, ये हिंदी भाषी भी हैं, तेलुगु भाषी भी। इनसे मैंने देखा कि इनकी अंग्रेजी की वोकैबुलरी एवरेज में ढाई से तीन हजार शब्दों की है, बस।
अच्छा।
ये मैंने लिंग्विस्ट से पता किया है कि आज का जो IT sector में काम करने वाला सामान्य युवा है, उसकी वोकैबुलरी का दायरा ढाई से तीन हजार शब्दों का है। Come here, go there, sit down वगैरह वगैरह। You mean what I say, I mean what you say, etcetera etcetera, good morning, good evening.
हाँ ठीक है।
ढाई से तीन हजार, उसमें उसकी काम की दुनिया का काम चल जाता है। और जो गप्बाजी करनी होती है बच्चों से, अपने दोस्तों से, उतना काम चल जाता है। फैशन की दुनिया का काम चल जाता है, व्हाट्सएप की दुनिया का काम चल जाता है। उसके माँ बाप मान लीजिए कि वो छोटे कोई शहर पटना से आते हैं मान लीजिए, और वो अंग्रेजी में ज्यादा थोड़ा बहुत जानते होंगे, नहीं जानते।
हम्म हम्म हम्म
वो पटना के उसके माँ बाप, उनकी वो शब्द को, शब्द का भंडार सात से आठ हजार शब्दों का होगा,
हम्म।
जिसमें उनकी अपनी लोकल भाषा, चाहे वो जो भी उनकी है, मैथिली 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 हो, भोजपुरी हो, जो भी हो, उसकी हिंदी की, अंग्रेजी की, जितनी भी कुछ वो जानते हैं, वो सब मिला के सात आठ हजार शब्दों का उनका होगा। और इतना ही नहीं, उनके पास मुहावरे होंगे, कहावतें होंगी, और छोटी छोटी लोक कहानियां भी उनको आती होंगी, राजा भोज गंगू तेली वाली जैसी कहानी, तेनाली राम जैसी कहानी।
आती हूँ।
इस बच्चे को जो अपने को फन्ने खान समझता है और दो लाख रुपया महीना कमाता है, उसको शायद दो या तीन मुहावरे आते हो तो आते हो, उससे ज्यादा नहीं आते। कहावतें नहीं आती, कहानियां नहीं आती, वो पढ़ता भी नहीं है अब।
उपन्यास नहीं पढ़ता है, कुछ नहीं पढ़ता है। पढ़ता है तो रस्किन बॉन्ड हमारे दोस्त को पढ़ लेता होगा, क्योंकि साधारण अंग्रेजी में लिखता है, हिंदी तो पढ़ेगा ही नहीं वो, क्योंकि बेकार है।
हाँ लिखते हैं, ठीक।
तो वो रस्किन बॉन्ड जैसे को पकड़ता है, इसलिए उसकी पॉपुलैरिटी का एक राज ये भी है कि साधारण अंग्रेजी में लिखते हैं तो भारत के लोग जब उसको पढ़ते हैं तो उनको लगता है उनको अंग्रेजी आ गई, क्योंकि उनको रस्किन बॉन्ड समझ में आ गया तो अंग्रेजी समझ में आ गई, ये एक भ्रम रहता है उनको।
ये भी है।
तो ये हो रहा है हमारे पढ़े लिखे वर्ग में, उनका भाषाई संसार छोटा होते जा रहा है, उनके एक्सप्रेशन की दुनिया छोटी होती जा रही है, पर उनको अहंकार है कि उनको अंग्रेजी आ गई, तो एक भ्रम है कि हम ज्यादा पढ़े लिखे। एक्चुअली नहीं, उनका माँ बाप ज्यादा पढ़े लिखे हैं, उनको सोचने की दुनिया उनकी ज्यादा बड़ी है, ज्यादा विस्तार है उस दुनिया का, लेकिन उन्होंने भी अपने को छोटा मान लिया और इसने अपने को बड़ा मान लिया। ये पूरी भारत मान्यता पे चल रहा है,
हम्म।
बहुत बड़े भ्रम में जी रहे हैं लोग। मैं आपको ये जो सात आठ हजार और ढाई हजार तीन हजार की बात बोल रहा हूं, ये दावे के साथ बोल रहा
नहीं, मैं इस बात से सहमत भी हूँ और मैं एकदम कन्विंस भी हूँ, और मैं तो, मुझे तो बड़ा अच्छा लगा है। मैं तो सच में अभिभूत हूँ। ये मैं सच चाहूंगा कि आपसे और इस विषय में कभी बात की जाए। आज तो समय की सीमाएं हैं मेरे ख्याल से।
इन्होंने
मैं
तो इन्होंने जो कहा ना अभी, तो मैंने पिछले दिनों पढ़ा, तो एक टाउन का आदमी करे ऐसी नए पढ़े लिखे लड़के से कि तुमको जितनी अच्छी अंग्रेजी आती है ना, जितना अंग्रेजी तुमको आती है उससे ज्यादा अच्छी उसको हिंदी आती है, और तुमको जितनी हिंदी आती है उससे ज्यादा अच्छी उसको अंग्रेजी आती है।
हूं। हम्म।
<laughs> तो ये जो फर्क बता रहे थे तो भाषा के मामले में बड़ा
या, या, बिल्कुल। हाँ नहीं, हमारे देखिए अंग्रेजी पढ़ाने का तरीका भी गलत है। हम लोगों ने तो अपना तरीका ही बदल दिया था। हम लोगों ने तो ये धीरे धीरे करना शुरू किया कि बच्चा स्कूल में आया, उसको पूछा भाई वो क्या है, उस चीज को क्या बोलते हैं, वो बोला बिल्ली बोलते हैं। तुम्हारी भाषा में क्या बोलते हैं, वो अपना नाम बोला। हाँ, इसी को हिंदी में बिल्ली बोलते हैं और अंग्रेजी में कैट बोलते हैं। और कैट को इन तीन ध्वनियों से सी ए टी, ये ध्वनियां हैं, सी ए टी, और ये आकृतियां हैं। सी एक आकृति है, ए एक आकृति है, टी एक आकृति है। इससे हम उसको प्रोनाउंस करते हैं। तो हमने अर्थ से शब्द की ओर ले जाने का प्रयास किया। आज की हम पढ़ाई ये है, ए से एप्पल, बी से बॉल, ये गलत है।
प्रयास किया।
आप कृत्रिम दुनिया में उनको ले जा रहे हैं। और एक आपको बताऊं, हम लोगों ने ये संशोधन किया कि जैसे हमारी किताब में लिखा है, ये खाली इंगित कर रहा हूं आपको, इसकी बेसिकली हम जेनेरिक बात मैं कर रहा हूं कि हम पढ़ाते हैं कि the sun rises from the east, सूरज पूरब से उगता है, ठीक है। हम लोगों ने इसमें संशोधन किया, हमने पढ़ाना शुरू किया जिस दिशा से सूरज उगता हुआ प्रतीत होता है उस दिशा को हम पूरब कहते हैं।
कोई वस्तु से वस्तु।
पूरब, पूरब एग्जिस्टेंशियल नहीं है, सन इज एग्जिस्टेंशियल, उसका उगना भी एग्जिस्टेंशियल है।
हम्म हम्म हम्म।
लेकिन ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ हमने नाम दिए, हम उस नाम को और सूरज के नाम को एक साथ नहीं रखेंगे तो बच्चे के दिमाग में कंफ्यूजन होगा कि वो भी एक वास्तविकता है, ये भी एक वास्तविकता है। ये वास्तविकता नहीं है, ये सिंबल है।
नहीं सिंबल।
तो हम अभी उसको एक्सप्लेन नहीं कर सकते, सिंबल वगैरह छोटा है वो, लेकिन हम इस तरह रख तो सकते हैं बात को,
मुझे तो लगता है
तो अपने आप धीरे धीरे वो समझेगा।
हम लोगों को भी फिर से आपसे शिक्षा लेने की आवश्यकता है।
बहुत सुंदर, बहुत सुंदर तरीके से आपने समझाया।
<laughs>
हाँ, कई चीजें तो हमको भी समझनी पड़ेंगी। फिर एक दफा खाली क्लास लेने के लिए क्लास ली जाएगी जब आपको समय होगा। फिर से
तो और कोई प्रश्न?
नहीं, ये तो आप जी।
तो नमस्कार, बहुत बहुत।
नमस्कार सबको।